हेलो दोस्तों दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि pm Kisan Samman Nidhi Yojana के तहत उनको किसानों को प्रोत्साहन राशि लॉकडाउन की जो थी वह भेजी जा रही है। तो दोस्तों, इसके बीच पीएम किसान के लाभार्थियों के लिए अच्छी खबर है। लॉकडाउन के तहत सरकार ने पहली किस्त भेज दी है। दोस्तों, अगर आपको भी इसके बारे में पूरा जानना है तो बने रहिए मेरे वीडियो के साथ। मेरा वीडियो स्किप ना करिए, तभी आपको पूरा ये समझ में आएगा। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर जानकारी वाला वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। दोस्तों, चालू वित्तीय वर्ष की शुरुआत में ही प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की पहली किस्त किसानों के खाते में भेज दी गई है। केंद्र सरकार के आंकड़े के मुताबिक 7.92 करोड़ किसान के बैंक अकाउंट में पंद्रह पॉइंट आठ इकतालीस करोड़ रुपए की राशि हस्तांतरित की जा चुकी है। कृषि मंत्रालय की ओर से ये जारी बयान यह है कि बात कही है कि पीएम किसान योजना के तहत केंद्र सरकार के अधिक आमदनी वाले किसानों को छोड़कर बाकी सभी कृषकों के हर साल छः हज़ार रुपये की राशि सीधे उनके बैंक खाते में भेज दी है। यह राशि तीन किस्त में भेजी जाती है। तो दोस्तों, आपको पता है यह राशि किसान की भेज दी गई है। दोस्तों, कोरोना महामारी के बाद उत्पन्न दिक्कतों के मद्देनजर केंद्र सरकार ने चालू वित्त वर्ष की पहली किस्त को शुरुआत में ही किसानों के खातों में भेजने का ऐलान किया था। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने पिछले महीने के आखिरी में इस बात की घोषणा की थी कि कृषि मंत्रालय की ओर से जारी बयान में कहा है कि कोरोना संक्रमण को फैलने को रोकने के लिए 25 मार्च से लागू लॉकडाउन के बीच pm Kisan Yojana के जरिए 7.92 करोड़ कृषक परिवार को सीधा फायदा पहुंचाया गया है। मंत्रालय ने कहा है कि किसानों के खाते कुल पंद्रह हजार आठ सौ इकतालीस करोड़ रुपए की राशि भेजी जा चुकी है। तो दोस्तों, आप देख सकते हो तो देश भर में लो, लागू लॉकडाउन के बीच सरकार ने 27 मार्च को इस बात का ऐलान किया था कि हर वह पीएम किसान की पहली किस्त पात्र किसानों के बैंक खाते में नए वित्त वर्ष के पहले सप्ताह में डालेगी। कोरोना संक्रमण के फैलने से रोकने के लिए लागू पाबंदी के तहत लोगों को घरों में रहने के लिए प्रोत्साहन किया जा रहा है। लोग अकारण अपने घर से नहीं निकले सकते हैं। रेलवे, फ्लाइट सहित तमाम सार्वजनिक परिवहन सेवाएं बंद है। लॉकडाउन की मियाद 14 अप्रैल तक है। हालांकि उड़ीसा और पंजाब में लॉक अवधि को 30 अप्रैल तक के लिए बढ़ा दिया गया है। कई राज्य इस तरह के निर्णय में विचार कर रहे हैं। तो दोस्तों, आप देख सकते हो। दोस्तों, आपको वह किस्त किस प्रकार से मिलेगा, यह आपको यह एक ऐप का लोगो दिख रहा होगा। इस ऐप को आपको डाउनलोड कर ले, डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से। उसके बाद आपको इसका प्ले स्टोर पर चले जाना है। प्ले स्टोर पर जाकर आपको सर्च मारना है पीएम किसान ऐप।
उसके बाद यहाँ पर कुछ इस प्रकार से आ जाएगा, आप देख लो, यह कुछ इस प्रकार आ जाएगा। आपको यह डाउनलोड कर लेना है। आपको इस पर क्लिक करना होगा, इस पर। उसके बाद आपको इस इंस्टॉल बटन पर क्लिक कर देना है। ये आपका डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद आपको ओपन कर लेना है।
दोस्तों, आपको इस ऐप के अंदर आपको यह नज़र आएगा, इस फोल्डरों के अनुसार आप अपना ऑप्शनों के अनुसार आप अपना किस्त का पता कर सकते हो। तो दोस्तों, इन ऑप्शनों के अनुसार आप अपना किस्त के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हो। तो दोस्तों, कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, आगे दोस्तों को शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।